Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं Physical Education सब्जेक्ट से रिलेटेड TGT, PGT, KVS, NVS, CLT and other state के टीजीटी पीजीटी से, उन सभी क्वेश्चंस को कलेक्ट करके मैं एक जगह हर एक टॉपिक वाइज मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ कि आपको हर एक टॉपिक से कितने क्वेश्चंस कौन-कौन से आए हुए हैं, किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, ये आपको जानकारी हो सके। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। मैं प्रत्येक क्वेश्चंस के सही आंसर के साथ उसका एक्सप्लेनेशन भी कर रही हूँ, जिससे आपको उस क्वेश्चंस के बारे में संपूर्ण जानकारी हो सके। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक पाचन तंत्र एवं पोषण से जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं। ये सीरीज नंबर 11 है दोस्तों, इससे पहले 10 सीरीज मैं बना चुकी हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि सामान्य स्वास्थ्य के लिए कुल कितने की संख्या में खनिज यानी मिनरल्स को आवश्यक माना गया है हमारे शरीर के लिए, बताइए। चार ऑप्शन है, इसमें सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी 21, यानी हमारे स्वास्थ्य के लिए 21 तत्वों की यानी 21 खनिज यानी मिनरल्स की आवश्यकता है। दोस्तों सामान्य स्वास्थ्य के लिए 21 खनिजों को आवश्यक माना गया है। मनुष्य के प्रमुख पोषक खनिज कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा, आयोडीन है। इसी प्रकार 21 करके हैं, लेकिन प्रमुख रूप से कैल्शियम, फास्फोरस, लोहा, आयोडीन है। खनिज लवण शरीर की जैविक क्रियाओं को के संचालन के लिए आवश्यक होते हैं। दूध, पनीर, अंडा, मछली, फल, हरी पत्तीदार सब्जियां खनिज लवण के प्रमुख स्रोत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पचे हुए वसा को ऊर्जा में प्रयुक्त होने लायक बनने में कितना समय लगता है? जो वसा हमारे शरीर में जाके पचता है उसको ऊर्जा में कन्वर्ट होने में, ऊर्जा में कन्वर्ट होने में कितना समय लगता है? तो 6 घंटा समय लगता है। कितना समय लगता है वसा को, पचे हुए वसा को ऊर्जा में कन्वर्ट होने में? 6 घंटा लगता है। दोस्तों कि जैसा कि शरीर के लिए सभी पोषक पदार्थों की तुलना में वसा सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करने वाला पदार्थ है, लेकिन वसा का पाचन धीमी गति से होता है। ध्यान से सुनिएगा, सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करने वाला पदार्थ है, लेकिन इसका पाचन धीमी गति से होता है और देर से ऊर्जा प्रदान करता है। अतः इसके द्वारा कार्य उपयोगी ऊर्जा प्राप्त करने में लगभग 6 घंटे तक का समय लग जाता है। वसा की धीमी पाचन गति को ध्यान में रखते हुए एथलीटों को तीव्र शारीरिक व्यायाम से ठीक पहले अधिक वसीय भोजन नहीं करना चाहिए। अधिक वसीय भोजन शारीरिक व्यायाम यानी प्रतियोगिता से पहले एथलीटों को नहीं करना चाहिए, तो किसका करना चाहिए दोस्तों? कार्बोहाइड्रेट का। क्योंकि दोस्तों कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा तीन हमारे मुख्य पोषक तत्व होते हैं, जिसमें से कार्बोहाइड्रेट के एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से 4.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है एंड एक ग्राम प्रोटीन से भी 4.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है एंड एक ग्राम वसा से 9.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। देखिए, वसा सबसे ज्यादा ऊर्जा प्रदान करती है, लेकिन देर से प्रदान करती है, धीमी गति से इसका पाचन होता है, जबकि कार्बोहाइड्रेट इंस्टेंटली यानी तुरंत ऊर्जा प्रदान करती है। इसलिए ज्यादा एथलीटों को ज्यादा रिकमेंड करते हैं कि वह कार्बोहाइड्रेट का यूज करें, अपने भोजन में लें। तो दोस्तों, अगर क्वेश्चन आपसे इस प्रकार से भी पूछ सकता है कि सबसे अधिक ऊर्जा किससे प्राप्त होती है, तो वसा से। सबसे तुरंत सबसे ऊर्जा किसमें प्राप्त होती है, तो कार्बोहाइड्रेट से। और सबसे जल्दी ऊर्जा किससे प्राप्त होती है, तो कार्बोहाइड्रेट से। और सबसे ज्यादा किससे प्राप्त होती है, तो वसा से। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कठिन शारीरिक परिश्रम करने वाले व्यक्ति का आहार होता है, क्या होता है? क्या लेगा वो? कार्बोहाइड्रेट युक्त होगा कि वसा युक्त होगा कि प्रोटीन युक्त कि वसा रहित? तो इसका सही आंसर है कार्बोहाइड्रेट युक्त, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट हमें जल्दी ऊर्जा प्रदान करेगा, वसा बहुत देर से करेगा, इसलिए कार्बोहाइड्रेट ज्यादा रिकमेंड किया जाता है। इसलिए कठिन शारीरिक परिश्रम करने वाले व्यक्ति को कार्बोहाइड्रेट युक्त आहार लेना चाहिए, क्योंकि ऐसे शारीरिक परिश्रम में अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है और कार्बोहाइड्रेट शीघ्रता से पचकर शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस खाद्य पदार्थ में एक संतुलित आहार के लगभग सभी तत्व निहित होते हैं? जैसा कि आप सही ऑप्शन टिक कर दिए होंगे, दूध, जो संपूर्ण आहार कहा जाता है। दूध को पूर्ण आहार यानी कॉम्प्लिकेटेड डाइट कहा जाता है, क्योंकि मनुष्य के सभी अवस्थाओं के लिए सर्वमान्य भोजन है। दूध में संतुलित आहार के लगभग सभी तत्व निहित होते हैं। इसमें लगभग सत्तासी परसेंट जल पाया जाता है। इसके अलावा इसमें वसा, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, पोटेशियम इत्यादि भी समुचित मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसको संपूर्ण आहार बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भोजन के मुख्य कार्य हैं। भोजन का मुख्य कार्य क्या है? यह नई कोशिकाएं बनाता है, टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत भी करता है। Option number A correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित सूची में एक को दो के साथ आपको मिलाना है सही ऑप्शन। तो दोस्तों ध्यानपूर्वक मिलाइएगा, जैसा कि इन सब के बारे में आपको बेसिक नॉलेज है, बस आपको समझने का फिर है। तो दोस्तों इसमें से आप सबसे पहले उस ऑप्शन को चिन्ह कीजिए जो आपको आता है। जैसे कि दोस्तों सबसे पहले हम लगाते हैं प्रोटीन। जैसा कि प्रोटीन आपको बताया गया है कि हमारे शरीर की टूट फूट मरम्मत ऊतकों को कोशिकाओं के निर्माण के लिए प्रोटीन होता है। तो प्रोटीन हो जाएगा हमारा आप, आप, तीन का प्रोटीन का ऑप्शन नंबर, हाँ प्रोटीन का हो जाएगा ई, शरीर की संरचनात्मक सामग्री। प्रोटीन का क्या हो जाएगा? शरीर की संरचनात्मक प्रणाली ई हो जाएगा। तो चारों ऑप्शन में से किसमें ई दिख रहा है? तो दोस्तों सिर्फ ए में ई दिख रहा है। एक ही ऑप्शन को लगाते हुए आपको सही आंसर आ गया है, बट और सबको में हम लगाएंगे तो प्रोटीन क्या है? प्रोटीन का ई है शरीर की संरचनात्मक सामग्री। और दोस्तों अब बात करेंगे वसा का, जबकि अभी मैं दो तीन क्वेश्चनों में बताई कि वसा हमारे शरीर को सबसे ज्यादा ऊर्जा प्रदान करता है, तो वसा का क्या हो जाएगा? सी, ऊर्जा का सबसे प्रचुर स्रोत। वसा का, वसा का ऊर्जा का सबसे प्रचुर स्रोत हो जाएगा, यानी टू का सी हो जाएगा और थ्री का ई। अब हम मिलाएंगे कि पोषण। पोषण क्या है दोस्तों? पोषण क्या है? अच्छा पोषण लेंगे तो हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा होगा। तो पोषण जो होता है अच्छे स्वास्थ्य की कुंजी होता है, यानी एक का डी हो जाएगा। ठीक है, अब हम मिलाएंगे स्वास्थ्य। स्वास्थ्य क्या है दोस्तों? अब स्वास्थ्य मत मिलाइए, सबसे पहले इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। आप मिलाइए भोजन। दोस्तों भोजन हम लेते हैं, किस लिए लेते हैं? क्योंकि हमें वो ऊर्जा देता है, शक्ति देता है। तो भोजन का हो जाएगा समस्त शरीर की ऊर्जा का स्रोत, पांच का बी। अब बचता क्या है दोस्तों? सिर्फ एक बचता है, स्वास्थ्य। इसका क्या बचता है? जीने का आधार। स्वास्थ्य हमारे, हम अच्छा स्वास्थ्य रहेगा तभी तो हम अच्छे से जीवित रहेंगे, तो स्वास्थ्य जीने का आधार होगा। तो option number A correct answer होगा दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेटाबॉलिज्म का संबंध किस तंत्र से है? तो इसका संबंध पाचन तंत्र से है, जैसा कि आप सबको पता है। मेटाबॉलिज्म में हमारे, हम जो भी लेते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा भोजन में, उन सबको ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट करता है और हमें ऊर्जा प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्थायी दांत कितने प्रकार के होते हैं? स्थायी दांत कितने प्रकार के होते हैं? जैसा कि आप सबको पता है बत्तीस प्रकार के होते हैं। जैसा कि दोस्तों हमारे शरीर में दांत कितने प्रकार के होते हैं? तो दांत हमारे शरीर में चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से दांत चार प्रकार के होते हैं? इंसीजर यानी कृदंत, केनाइन रदनक एंड तीसरा प्रकार है अग्रचर्वणक यानी प्रीमोरल, चौथा है पश्च चर्वणक यानी मोरल। कृदंत ऊपरी भाग में सोलह, ऊपरी भाग में सोलह दांतें होती हैं और निचली ऊपर में और नीचे दोनों सोलह सोलह होती है। तो ऊपरी भाग में मान लीजिए एक तरफ की बात कर रही हूँ, कृदंत होता है चार यानी इंसीजर चार, केनाइन दो, प्रीमोरल चार, मोरल छः, चार दो चार छः, ऐसे करके याद कर लीजिए। ऊपर का सोलह हो गया, फिर चार दो चार छः, नीचे का सोलह, इंसीजर केनाइन प्रीमोलर मोरल, चार दो चार छः, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शरीर के किस अंग से पायरिया संबंधित है? तो पायरिया रोग किस अंग से संबंधित है? तो दांत से संबंधित है। और किसकी कमी से होता है पायरिया? तो विटामिन सी की कमी से होता है। और विटामिन सी की कमी से क्या होता है? स्कर्वी रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो दोस्तों सबसे पहले आपको जानना होगा कि जल में कौन सा है। जल में सिर्फ बी और सी है। बी और सी जल में घुलनशील विटामिन है, उसके अलावा जो भी बचता है वह वसा में घुलनशील विटामिन है। विटामिन दो प्रकार का होता ही है, एक जल में घुलनशील, एक वसा में घुलनशील। जल में घुलनशील विटामिन बी सी एंड वसा में घुलनशील विटामिन आपको कीडा याद कर लीजिए, के I D A, कीडा, कीडा, के I D के। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? A D E K, option number D correct answer. वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा है? ए डी ई के। दोस्तों जो विटामिन होता है ये रासायनिक रूप से कार्बनिक यौगिक होते हैं, सभी जीवों को इनकी अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है। ये दो प्रकार के होते हैं, जल में घुलनशील एवं वसा में घुलनशील। जल में घुलनशील बी सी और वसा में घुलनशील ए डी ई के होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि जितने इस पर प्रश्न बने हुए हैं सबको मैं ऐड कर रही हूँ, कर रही हूँ। देखते हैं आप इसका आंसर कैसे देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से उस विटामिन का नाम बताइए जो जल में घुल घुल सकता है। तो कौन सा होगा दोस्तों इसमें? जैसे कि बी और सी जल में घुलनशील विटामिन होता है, तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? तो option number A correct answer vitamin B. फिर क्वेश्चन है कि कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील है, तो इसमें कौन सा होगा? Option number C correct answer vitamin C. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस विटामिन की कमी से कारण रतौंधी होती है? तो विटामिन ए के कारण कमी से रतौंधी रोग हो जाता है। इसकी दोस्तों विटामिन ए का वैज्ञानिक नाम रेटिनॉल है और इसकी खोज एल्मर मैकालम के द्वारा की गई थी। इसका रासायनिक नाम रेटिनॉल है। इसकी कमी से रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस रोग हो जाता है और इसके अलावा जेरोसिक्स कॉर्निया या जरी जीरोथैल्मिया भी रोग इसके कारण उत्पन्न होता है। इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी कमी के कारण रात्रि का अंधापन होता है? किस विटामिन की कमी से रात्रि का अंधापन होता है यानी नाइट ब्लाइंडनेस? तो विटामिन ए के कारण, option number A. Next question है दोस्तों कि विटामिन ए का प्रमुख स्रोत है। विटामिन ए का प्रमुख स्रोत कौन सा विटामिन है दोस्तों, कौन सा फल है दोस्तों? इसमें से गाजर, option number C correct answer, गाजर विटामिन ए का प्रमुख स्रोत है। तो दिए गए विकल्पों में गाजर विटामिन ए का प्रमुख स्रोत है। इसके अतिरिक्त यह विटामिन आम, अंडे के जर्दी, मछली, टमाटर, पपीता, हरी सब्जियों, पालक, सीताफल आदि में पाया जाता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। इसी कमी से आंखों में कई प्रकार के रोग हो जाते हैं, विशेषकर आंखों में रोग होता है, रतौंधी, जीरोसिस कॉर्निया। विटामिन शरीर की सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक है। इस विटामिन की कमी से त्वचा सूख जाती है, इसको वृद्धि विटामिन भी बोला जाता है दोस्तों। विटामिन ए को क्या बोला जाता है? वृद्धि कारक विटामिन भी, इसको भी याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन कई प्रकार से पूछ सकता है। आज आपको पूछा है विटामिन ए का प्रमुख स्रोत क्या है, फिर पूछ देगा कि कौन सा रोग होता है, फिर पूछेगा कि और क्या नाम से जाना जाता है। तो आप सभी पॉइंट को आपको ध्यान में रखना होगा। तो इस विटामिन की कमी से त्वचा भी सूख जाती है, दरारें पड़ जाती हैं, तंतुओं की प्रतिरोधकता में वृद्धि हो जाती है।
जिन पर जीवाणुओं के आक्रमण होने की आशंका होती है, उन संक्रमण से इस विटामिन ए रक्षा करता है। इसको वृद्धि कारक विटामिन बोला जाता है। इसकी कमी से वृद्धि रुक जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि विटामिन ए का प्रमुख स्रोत है। जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से विटामिन ए का प्रमुख स्रोत कौन है? तो ऑप्शन नंबर डी खुबानी। खुबानी जो है विटामिन ए का प्रमुख स्रोत है एंड गाजर। तो दिए गए विकल्पों में खुबानी सबसे प्रमुख स्रोत है। इसके अतिरिक्त मक्खन, दूध, दही, अंडे की जर्दी, मछली, टमाटर, पपीता, हरी सब्जियां, पालक, गाजर, सीताफल आदि में पाया जाता है। नींबू वंश के फल दो, दोस्तों सभी विटामिन सी के प्रमुख स्रोत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? कौन सा रोग होता है? तो इससे प्रजनन संबंधी रोग होता है। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है दोस्तों? प्रजनन संबंधी रोग होता है। दोस्तों विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन बोला जाता है और एंटी स्टेरिलिटी विटामिन भी बोला जाता है, बांझपन रोधी भी बोला जाता है। इसको आप विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। विटामिन ई का वैज्ञानिक नाम होता है टेकोफेरॉल। क्या होता है? टेकोफेरॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्वाशियोरकर रोग किस तत्व की कमी से होता है? क्वाशियोरकर रोग किस तत्व की कमी से होता है? तो इसका सही ऑप्शन है option number D protein. Protein की कमी से क्वाशियोरकर रोग हो जाता है। प्रोटीन किससे बना होता है दोस्तों? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर नामक तत्वों से बना होता है। अतः वे हमारी पाचन क्रिया संस्थान के द्वारा अमीनो एसिड्स में बदल जाते हैं। जो हम प्रोटीन ग्रहण करते हैं हमारे शरीर में जाकर के किस रूप में बदल जाते हैं? प्रोटीन्स में बदल जाते हैं। इन अमीनो एसिड्स का प्रयोग शरीर के द्वारा रक्त, मांसपेशियों, नाखूनों, त्वचा, बालों और आंतरिक अंगों के निर्माण में किया जाता है। कुल मिलाकर के आप ये ध्यान में रखिए कि जो हमारा प्रोटीन होता है हमारे ऊतकों, कोशिकाओं और हमारे टूट फूट की मरम्मत के लिए होता है, में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन डी किसमें पाया जाता है? मक्खन, यकृत, अंडा, इनमें से सभी। तो इन सभी में विटामिन डी पाया जाता है, मक्खन, अंडा, यकृत सभी में। दोस्तों विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। दोस्तों विटामिन के वैज्ञानिक नाम याद रखने का ट्रिक है रथ पर एक टॉफी। पर आपका साइलेंट है, र से रेटिनॉल यानी विटामिन ए का रासायनिक नाम, थ से थायमिन यानी बी का रासायनिक नाम, एक यानी ए से एस्कॉर्बिक अम्ल, सी का रासायनिक नाम, क से कैल्सीफेरॉल, डी से डी का रासायनिक नाम, टी से टा से टेकोफेरॉल, ई का रासायनिक नाम, फी से फिलोक्विनोन, के का रासायनिक नाम।
तो हम बात कर रहे थे विटामिन डी का, जिसका नाम, जिसका रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। यह दोस्तों इसका सबसे अच्छा स्रोत होता है सूर्य की किरणें। वास्तव में सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण हमारी त्वचा यानी स्किन की कोशिकाओं द्वारा किया जाता है। विटामिन सूर्य की किरणों के द्वारा विटामिन डी का निर्माण कहाँ से होता है दोस्तों, यह वेरी इंपॉर्टेंट है, इस, इस पॉइंट को विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा कि सूर्य की किरणों द्वारा विटामिन डी का निर्माण हम कहाँ पे होता है, हमारी त्वचा यानी स्किन की कोशिकाओं द्वारा होता है, जो कि यहाँ से निर्मित होकर सीधे रक्त में मुक्त हो जाता है। इसके अलावा मक्खन, यकृत, अंडा, दूध, मछली का तेल इत्यादि से भी विटामिन डी प्रचुर मात्रा में प्राप्त होता है। इसकी कमी से दोस्तों बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में सूखा, सूखा रोग या ऑस्टियोमलेशिया नामक बीमारी हो जाता है। बच्चों में रिकेट्स और इसी को सूखा रोग भी बोलते हैं, एंड वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया, दोनों हड्डियों का रोग है, हड्डियां मुड़ जाती हैं, कमजोर हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंटी रिकेटिक विटामिन किसे कहते हैं? तो दोस्तों anti rachitic vitamin vitamin D को बोला जाता है। विटामिन डी को anti rachitic vitamin, natural vitamin and kidney hormone भी बोला जाता है। आप इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन डी का रासायनिक नाम है। जैसा कि मैं तुरंत अभी बताई हूँ, इसका रासायनिक नाम होता है calciferol. Option number D correct answer. And दोस्तों विटामिन डी सूर्य के प्रकाश इसका प्रमुख स्रोत होता है। तो कई प्रकार से क्वेश्चन पूछा है। निम्न नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन से निम्नलिखित विटामिन को सूरज की किरणों से भी प्राप्त कर सकते हैं? तो इसका भी आंसर होगा विटामिन डी। यही यही क्वेश्चन बार बार पूछा है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि बच्चों को पर्याप्त कैल्शियम एवं विटामिन डी युक्त भोजन प्रदान किया जाना चाहिए ताकि उन्हें न हो पाए, क्या न हो पाए दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है, रिकेट्स। बच्चों की बात कहा है। अब वयस्क में ऑस्टियो, वयस्क में कौन सा रोग होता है, ऑस्टियोपोरोसिस। वयस्क में ऑस्टियोपोरोसिस होता है, बच्चों में रिकेट्स। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि बच्चों को पर्याप्त कैल्शियम और विटामिन डी युक्त भोजन प्रदान किया जाना चाहिए ताकि उन्हें क्या न हो पाए, रिकेट्स न हो पाए। तो विटामिन डी धूप का विटामिन कहा जाता है। यह आहार नाल में भोजन से फास्फेट और कैल्शियम के अवशोषण एवं अस्थि निर्माण के लिए आवश्यक होता है।
और विटामिन डी तथा कैल्शियम के नियमित आहार में अल्पता से बच्चों में रिकेट्स बीमारी हो जाता है और हड्डियां कमजोर हो जाती है, मुड़ जाती हैं और वयस्कों में इसकी कमी से ऑस्टियोमलेशिया नामक रोग हो जाता है। इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा, बच्चों में रिकेट्स और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि दोस्तों आपको प्रत्येक क्वेश्चन अच्छे से समझ में आता होगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए वो भी मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं थियोरिकल सब्जेक्ट में उन सबको मैं पूरा करूंगी एंड डेली बेसिस पे आपके MCQ क्वेश्चन आते रहेंगे। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।